ये लीजिए, फटाफट से तैयार हो गया है हमारा टेस्टी और हेल्दी नाश्ता। जी हाँ, पोहा। इस ढंग से आप बनाकर देखिएगा, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है दोस्तों। और ये हल्का भी रहता है नाश्ते में। आप इसको लंच बॉक्स में भी रख कर ले जा सकते हैं, बच्चों को दे सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है मेघा और आप देख रहे हैं sumero kitchen. चलिए तो स्टार्ट करने से पहले यहाँ पे अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो वीडियो के नीचे सब्सक्राइब पर क्लिक कर लीजिए और साइड में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको हमारे सारे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलेंगे। तो यहाँ पे हमने कढ़ाई ले ली है, इसको इंडक्शन या गैस पर रख लेंगे। उसमें हम यहाँ पे सरसों का तेल डालेंगे। तीन बड़े चम्मच डाल लिए हैं हमने, इसको हम गर्म होने देंगे। और जब तेल गर्म हो जाए तो हम यहाँ पे हम थोड़े से मूंगफली के दाने तल लेंगे। तो मूंगफली के दाने आप मीडियम फ्लेम पर या लो फ्लेम पर ही तलिएगा, वरना एकदम से जल जाएंगे। इसका स्वाद जो है बहुत ख़राब हो जाता है फिर टेस्ट इसका। तो इसको स्लो स्लो फ्लेम पर ही इसको तलिएगा धीमे धीमे। अभी जो हमारा ऑयल है गरम है, लेकिन फ्लेम बहुत कम थी, धीमी थी। तो हमारे मूंगफली के दाने सिक गए हैं। अब इसी ऑयल में हम डाल देंगे ये दो साबुत लाल मिर्चें और ये कुछ है हमारी राई। तो सबसे पहले हम मिर्च को डाल लेंगे। देखिए स्टार्टिंग में मिर्च एकदम पिचकी हुई थी, अब जैसे ही हमने डाला वैसे फूल गई है। और अब हम डाल देंगे यहाँ पे राई। तो यहाँ पे आप टू टेबल स्पून राई ले सकते हैं, सरसों के दाने भी बोलते हैं इसको। तो इसको अच्छे से चटक जाने देंगे। देखिएगा सारे दाने अच्छे से चटक गए हमारे। और यहाँ पे मिर्च को हम किनारे साइड में कर देते हैं, जिससे कि ये ज़्यादा जले ना। और दाने जो है लगभग लगभग सारे अच्छे से चटक गए हैं अब। तो इस समय हम डाल देंगे यहाँ पे करी पत्ता। यहाँ पे आपको जितना मन करे उतना करी पत्ता डालिएगा। करी पत्ता बहुत फ़ायदा भी करता है और इससे टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है और खुशबू तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी आती है करी पत्ते की। अगर आपके पास नहीं हो तो कोई बात नहीं, मत डालिए। तो देखिए करी पत्ता डालने के बाद करी पत्ता कैसे सिकुड़ से गए हैं। तो अब हम इसमें डालेंगे ये प्याज। तो अब प्याज डालने के बाद आप फ्लेम को मीडियम कर सकते हैं। अभी तक हमारा जो फ्लेम था वो लो फ्लेम था। लो ही फ्लेम पर हमने राई, मिर्च और करी पत्ता डाले हैं, जिससे कि करी पत्ता भी हमारे जलेंगे नहीं लो फ्लेम में। अब हम मीडियम फ्लेम करने के बाद इसको अच्छे से प्याज को गोल्डन कलर आने तक इसको चलाते रहेंगे।
बिल्कुल भी हमें इसको एकदम जलाना नहीं है, प्याज को एकदम बिल्कुल ब्राउन कलर नहीं चाहिए, बस हल्का हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए, यानी कि पिंक कलर टाइप का होता है वैसा आ जाए। तो हमने यहाँ मीडियम साइज़ का प्याज लिया था एक, और यहाँ टमाटर लिए हमने दो बड़े टमाटर। अगर आपके पास बड़े ना हो तो आप मीडियम साइज़ के भी तीन टमाटर या छोटे साइज़ के तीन टमाटर ले सकते हैं। इसको भी हमने काट कर इसमें डाल दिया है और अब हम डाल देंगे थोड़ा सा नमक। तो अभी हम ज़्यादा नमक नहीं डाल रहे हैं, बस इसको टमाटर को हमें गलाना है, इसलिए हम थोड़ा सा नमक यूज़ कर रहे हैं। इससे नमक डालने से टमाटर जो है फटाक से जल्दी से गल जाते हैं। इसको थोड़ा सा हम चला देंगे और इसको अच्छे से पकने के लिए हम थोड़ा सा इसमें पानी और डाल देते हैं, जिससे पानी डालने से क्या होगा, हमारा जो प्याज है और मिर्च है और करी पत्ता है वो जलेगा नहीं और थोड़ा सा जूसी टाइप का हो जाएगा और हमारे टमाटर जल्दी से गल जाएंगे। टमाटर का जो जूस है वो पानी में मिक्स हो जाएगा, पानी के साथ जल्दी गलेंगे। तो बस यही रीज़न है थोड़ा सा पानी डालने का। अब मीडियम फ्लेम पर आप इसको टमाटर को इस तरीके से बीच बीच में दबाते रहिए बस। अब यहाँ पे हमने पोहा ले लिया है। पोहा को हम जितना पोहा बनाना चाहें हम उतना पोहा ले सकते हैं। यहाँ पे हमने करीब तीन जो है कटोरी पोहा ले लिया था। तो यहाँ पर हमने पोहे को चलनी में रखकर पानी से धो लिया है। पानी से बस हल्का सा गीला हो जाए, सारा पानी निकल जाए, उसके बाद आप पोहे को इसमें डाल दीजिए कढ़ाई में। तो पोहा जो है हमारा पूरा गीला होना चाहिए, सूखा नहीं रहना चाहिए। तो सबसे अच्छा तरीका होता है आप चलनी में ही पोहे को ले लें और ऊपर से पानी डाल लें, पानी जो है नीचे निकल जाएगा और पोहा भी गीला हो जाएगा। तो इस तरह से हल्का हल्का जेंटली हम मिक्स कर लेते हैं इसको। बहुत ही हल्के हाथों से करना है, जल्दी जल्दी हमें चलाना नहीं है। तो अब हम इसमें ऐड करते हैं नमक, बाकी का थोड़ा सा हमने टमाटर में भी डाला था तो ध्यान रखिएगा उस हिसाब से कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर लीजिएगा। तो एक चम्मच नमक लेंगे वाइट वाला, एक चम्मच लेंगे हम ब्लैक वाला नमक। तो हमने यहाँ पे दो नमक यूज़ किए हैं, इसलिए आपको ध्यान रहे कि आप ज़्यादा यूज़ ना करें नमक, वरना ज़्यादा हो जाएगा, अपने अकॉर्डिंग करें। तो यहाँ मूँगफली के दाने डाल देते हैं जो हमने ऑलरेडी तल कर रखे हुए थे। आप इसमें चाहें तो तले हुए आलू भी डाल सकते हैं, हमने यहाँ पे आलू नहीं डाले हैं। तो अब यहाँ पे डाल देते हैं लाल मिर्च का पाउडर थोड़ा सा, आधा चम्मच। आप वो भी अपने अकॉर्डिंग देख लें, कम ज़्यादा जैसा भी आपको अच्छा लगता हो, जितना भी आपको तीखा खाना हो। इसको हम फिर से जेंटली इस तरीके से चला लेंगे, मिला लेंगे। बहुत ही हल्के हाथों से मिलाना है दोस्तों।
अब हम लास्ट में क्या करेंगे, ये हमने नींबू लिया है तो पूरा एक नींबू डालेंगे, इसको कट कर लिया है, इसके सारे बीज हमने ऑलरेडी निकाल के रख लिए हैं, अलग फेंक दिएंगे, फेंक देंगे उसको। और ये नींबू हम दोनों पार्ट नींबू के, यानी कि टोटल एक नींबू हमें इसका जूस जो है डालना है। देखिएगा कितना अच्छा जूस, एकदम बढ़िया नींबू है, जूस ज़्यादा निकल रहा है। तो अगर आपके पास जूस वाला नींबू ना हो तो आप दो नींबू भी डाल सकते हैं। और हल्का हल्का जेंटली इसको मिक्स कर लीजिए। और अब हम इसको प्लेटिंग कर लेते हैं, सर्व कर लेते हैं। बहुत ही यमी बना है, तीखा मीठा खट्टा सारे स्वाद है इसमें, नमकीन। तो फ्रेंड्स कब ट्राई कर रहे हैं? तो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और हाँ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Bye bye.